जो लोग गाय पालते हैं वो अच्छे से वाकिफ हैं कि भरत में एक नई महामारी फैल रही है लंपी स्किन डिजीज लंपी स्किन डिजीज पशू का इतना बुरा हाल कर देती है ये बीमारी बहुत तेजी से फैलने की बज़े से इंडिया के हर स्टेट में अभी तक हजारों पशू मारे जा चुके हैं और लाखों इंफेक्टेड हैं चलिए समझते हैं कि लंपी स्किन डिजीज पशू को इतना बुरा हाल कैसे कर देती है ये एक लंपी स्किन डिजीज वाइरस है ये गायों में बहुत तेजी से फैल कर इनको इंफेक्ट करता है जब एक स्वस्त गाय इंफेक्टिट पशू के कॉंटेक्ट में आती है तो ये वाइरस इस स्वस्त गाय की बॉड़ी में एंटर कर जाता है और इससे ये गाये खाना पीना छोड़ देती है इनफेक्ट होने की शुरुवाती स्टेज में तेज बुखार के साथ-साथ मूँ और नाग से पानी गिरता है और लगबग 4-14 दिनों में गाये की स्किन पर इस तरह की गांठें उबर आती है इन गांठों में पानी और पस बनने लगता है जो की गाये के लिए काफी पेनफुल होता है इस स्टेज में गाये काफी दर्द में होती है दर्द और इंफेक्शन की वज़़े से अब इसकी आँखों में पानी भी आने लगता है लंपी स्किन डिजीज सिर्फ खतरनाक और जान लेवा ही नहीं बलकि बहुत तेजी से भी फैलती है कंपेरेटिवली आसान है ना 3D में कॉंसेप्ट समझना तो और 3D वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाओ